Good morning students, welcome in Manju Biology classes. We have started chapter 2 biological classification. Students हमने टेबल 2.1 किया था जो विटकर की क्लासिफिकेशन थी 1969 में दी गई, ठीक है। तो हमने इसमें देखा था कि फाइव ग्रुप्स बनाए थे, Monera, Protista, Fungi, Plantae and Animalia. तो जितने भी प्रोकैरियोट्स थे वो सारे किंग किस में रखे गए थे, मोनेरा में। Bacteria and blue green algae किस में रखा गया, मोनेरा में। प्रोटिस्टन्स में सारे के सारे क्या आ जाएंगे, यूकैरियोट्स आ जाएंगे। मेनली यूनिसेल्यूलर जो यूकैरियोट्स हैं वो किस में आ जाएंगे, प्रोटिस्टन्स में आ जाएंगे, ठीक है। तो उसके बाद फंजाई, यूकैरियोट्स, सारे यूकैरियोट्स होंगे, ठीक है ना। तो बाकी आप इनका देखना मोड ऑफ न्यूट्रिशन, जैसे ये क्या है मोनेरन्स जो bacteria and blue green algae autotrophic. Autotrophic में भी दो टाइप का इसमें था, कीमोसिंथेटिक एंड फोटोसिंथेटिक, है ना। और हिट्रोट्रॉफिक भी था, हिट्रोट्रॉफिक में मेनली था सेप्रोफिटिक एंड पैरासिटिक। ये आपको याद रखना होगा। प्रोटिस्टेंस में क्या था, इसमें कीमोसिंथेटिक नहीं था, फोटोसिंथेटिक था और सीधा हिट्रोट्रॉफिक लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। आगे किस प्लांट्स के अलावा कहीं भी हिट्रोट्रॉफिक नहीं है, ठीक है, मतलब सॉरी ऑटोट्रॉफिक नहीं है। अब हमने आज स्टार्ट करना है kingdom monera. Kingdom monera के जो मेंबर्स हैं वो हैं bacterias, bacteria and blue green algae, लेकिन जो मेन इसके मेंबर्स हैं kingdom monera के वो क्या हैं, बैक्टीरियाज। तो kingdom monera इसमें क्या, और ये क्या थे, प्रोकैरियोट्स थे, हमने पढ़ा था, है ना। और bacteria are the sole members. अगर आप यहाँ से भी याद करोगे कि नॉन सेल्यूलोजिक इनकी वॉल्स थी, पॉलीसेकेराइड और अमीनो एसिड की बनी हुई, है ना, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इनमें नहीं होती, प्रोकैरियोट्स हैं, सेल्यूलर हैं, ये तो मैंने अभी करवाया। नॉन सेल्यूलोजिक यानी कि इनकी वॉल जो है पॉलीसेकेराइड और अमीनो एसिड की बनी हुई होती है, ठीक है। तो kingdom monera में क्या है, इनके जो सोल मेंबर्स हैं वो क्या है, bacteria. Bacteria are the sole members of kingdom Monera और they are, they are the most abundant micro organisms, ये सबसे ज़्यादा फैले हुए हैं। और बैक्टीरिया हर जगह होते हैं, बैक्टीरिया अकर ऑलमोस्ट एवरीवेयर। अगर हम मिट्टी, मुट्ठी भर मिट्टी उठाते हैं तो उसमें हंड्रेड्स ऑफ बैक्टीरिया प्रेजेंट होंगे। और ये बैक्टीरियाज जो हैं एक्सट्रीम कंडीशंस में ग्रो करते हैं, जैसे कि हॉट स्प्रिंग्स हो गए, गर्म पानी के जो चश्मे होते हैं, झरने होते हैं, डेजर्ट्स में जहाँ टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, स्नो, बर्फ़ में, एंड डीप ओशियंस, ठीक है, where very few other life forms can survive. और कुछ जो है एज अ पैरासाइट भी, पैरासाइट होता है जो दूसरे से अपना बेनिफिट उठाता है, ठीक है, वो ग्रो करते हैं। तो kingdom monera के जो मेंबर्स हैं वो बैक्टीरिया हैं। बैक्टीरिया क्या है, bacteria are the sole members of kingdom Monera और they are the most abundant micro organisms. और bacteria almost occur everywhere. A handful of soil contains hundreds of bacteria. They live in extreme habitats, hot springs, deserts, snow, deep oceans where a few other life forms exist. Or many of them live or in or On other organisms as parasite. तो आप याद रखिए कि जो मोनेरा है उसके सोल मेंबर्स हैं बैक्टीरिया, ठीक है। तो बैक्टीरिया की आप फोर कैटेगरीज डिवाइड कर दी हुई है उनकी शेप के बेसिस पे, coccus, rod shape, bacillus, circular shape यानी कि ओवल शेप जो भी है इनकी, स्फेरिकल जो है कोकस होंगे, है ना, गोलाकार से। रॉड की शेप में जो होंगे वो बेसिलस होंगे। कॉमा शेप जो है वो वाइब्रियम है, कॉमा की, कॉमा जैसे होता है ना, कॉमास हम लगाते हैं वैसा वाइब्रियम बोला उसमें हमें, हमने उस बैक्टीरिया को। और स्पाइरिलम स्पाइरल शेप, स्नेक की शेप का, स्पाइरल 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 ऐसे ऐसे, ठीक है। तो फोर टाइप्स हो गए बैक्टीरिया के, coccus, bacillus, vibrio and spirillum. Coccus, bacillus, vibrio and spirillum, ठीक है। ये इनकी शेप्स हैं। आप बताइए, यहाँ से देखो नीचे लिखा भी है कोकाई, मीन्स बहुत ज़्यादा है ना, इसलिए इनका प्लूरल फॉर्म लिखी हुई है यहाँ पे, बहुवचन जिसको हिंदी में आप बोलते हैं। कोकस या कोकाई, बेसिलस या बेसिलाई, स्पाइरिलम स्पाइरल शेप है ना, स्नेक की तरह, वाइब्रियो यानी कि कॉमा शेप, देखो है ना कॉमास, देख लो ढंग से, vibrio means comma shape, spirillum means spiral shape, bacilli means rod shape, coccus means spherical shape. अब हमने मोड ऑफ न्यूट्रिशन पीछे भी पढ़ा था कि बैक्टीरियाज क्या होते हैं, सम ऑफ the bacterias are autotrophic, और ये हमें पता है कि इनकी बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटीज़ मिलती है, एक्सट्रीम कंडीशंस में ही ग्रो करते हैं, शेप्स भी हमने इनकी पढ़ ली। तो सम ऑफ द बैक्टीरियाज क्या है, sum of the bacterias autotrophic हैं, अभी हमने पीछे पढ़ा फोटोसिंथेटिक एंड कीमोसिंथेटिक इनमें होता है। They synthesize their own food from the inorganic substances. They may be photosynthetic autotrophic and chemosynthetic autotrophic, ठीक है ना। लेकिन जो ज़्यादातर जो बैक्टीरियाज हैं वो है heterotrophs, that is they do not synthesize their own food, अपना खाना नहीं बनाते लेकिन दूसरे ऑर्गेनिजम्स पे डिपेंड रहते हैं या फिर डेड डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर पे वो डिपेंड रहते हैं, ठीक है। तो let us end with this, have a nice day.